तो आपी मैं हूँ 4000 आर्पिम पे स्टेकेंड गेर में 4000 आर्पिम के बाद में गाड़ी थोड़ी बार लगते हैं अगर मैं एक बाद बोलू अगर कॉन्फिदेंस की तो आने वाले वीडियो में भी आपको पिक्चर कॉलिटी पहले से अच्छी देखने हो मिलेगी तो भाई आज हमारे सामने है बलीनो जो की नेक्सा का प्रोड़ेक्ट है सबकी पसंदीदा कारों में से एक कार बलीनो और यह है इस कार डेल्टा वेरियंट और भाई बात करें इस कार की यह जिससे कंपीट करती है तो वह है आईटिन्टी और पोलो बात करें इस कार की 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 तो आपको कुछ इस तरह की डेल्टा वेरियंट की की दिखाई देती है जिसके अंदर आपको लॉक अनलॉक का बटन नीचे जो बॉटर लाइन इसमें आपको क्रोम का काम मिलेगा बीच में आपको यहां पे सुजू की का लोगों मिल जाता है और बात करें इस कार के ग्राउंड क्लेरंस की तो यहां पर आपको मिल जाएंगी पर एक ट्रैड लेंगे और फ्रंट से यह कार कुछ इस तरह की दिखाई देती है जो कि इसको एक काफी अग्रेसिव और एक काफी मतलब अच्छा लुक देते हैं और बात करें इस चीज़ की तो यह आफ्टर मार्केट लगवा हो है और अब हम चलते हैं इस कार के साइड लुक पे तो बात करें इस क का जो वील है वो हो स्टील रिं मिलते हैं इस वाले वेरियंट में आपको अलवाई वीलस नहीं मिलेंगे और यह आपको MRF के टायर यहां प प्रम्हें को लेंगे तो आपको बॉडे कलरी देखने को मिलेंगे बात करें इसके बीपिलर की और C pillar की तो इसका जो B pillar है और जो इसका C pillar है ये भी आपको black color का देखने को मिलेगा इस variant के अंदर आपको कोई भी sunroof देखने को नहीं मिलती है और बात करें यहाँ पर आपको एक normal antenna मिलेगा shark fin antenna आपको इस variant के अंदर नहीं मिलता है अब चलते हैं इसकी rare profile के उपर तो जैसे हैं रेयर profile के उपर आते हैं हम देखते हैं कि यहाँ पर यह जो car है इसके अदर आपको देखने को मिल लेगा उसके साथ में आपको रियर में एक वाइपर देखने को मिल लेगा जो कि डेल्टा वेरेंट एक काफी इस चीज मतलब value for money इसको बना देता है उसी के साथ में यह तो आप यह देख रहे हैं क्रोम का यह भी आफ्टर मार्केट लगवा हुआ है लेकिन इसके अंदर आपको जैसा कि मैंने बताया कि आपको डिफॉकर मिल रहा है तो भाइब हम आ चुके हैं कार की ड्राइविंग सीट के उपर और इसको चला के देखते हैं कैसी है तो इसको स करना नहीं चाहिए कर तो मैं को भाई थोड़ा सा नॉइजी फील हो रहा है सही बता हूं तो और मैंने इसकी जो एसी की वह है वह भी काफी कम रहा है यह फैन की स्पीड लेकिन अंदर में थोड़ा-थोड़ा साउंड मैसूस हो रहा है आइटिंग लोगो नहीं होता हुआ इसलिए मेरे को हो रहा है चला की देखते हैं गाड़ी को कि बात करें तो दीनाजार आर्ब्यम की उपर जाती ही गाड़ी बहुत ही जादा ओकल हो जाती है काफी ज्यादा इसका साउंड यहां पर बढ़ जाता है गाड़ी इस तरह आपको और देखने को मिलेगा तो इस का सब्सक्राइब करें तो अब हुआ हुँ चाराजार आर्पीम पर स्टेकिंड गेर में चाराजार आर्पीम के बादे हुए गाड़ी थोड़ी बागन लगती है लेकिन अगर मैं एक बात बोलों अगर कॉंफिडेंस की तो यह अभी गड़ी वसी तक टच कर गई थी तो एक स्टेरिंग का जो कॉंफिडेंट कॉंफिडेंस एक आदमी को फील होता है वो मेरे को इसमें इत्ता फील नहीं हुआ सभी बता हूं तो अधूमिलनों के बारे में कि जो बवरियों का इंजन आता पैट्रों इंजन वह का आफिर साइलन्ट होता होगा यह यह नहीं कुगो कि बहुत ही ज्यादा वाज आ अवाज आ है हाँ लेकिन अगर बात करी जाए इस जो सुंड्ड आना है तो वही मतलब मैं सोचल ब्सक्रस नहीं आएगा एक बार इसको और खेंच के देख लेते हैं जीरो से तो यह मैं जीरो पर आगया हूं फॉस्ट गेर दो जार आर्पिम डाई जार आर्पिम पर आर्पिम पर आर्पिम काफी अच्छे से उपर ले जा रही आड़ी कि अच्छे सब्सक्राइब करने की तो भी गाड़ी ठीक है लेकिन वही काफी हलकी मैसुस होती है मेरे को गाड़ी है एक जई और की इस कार के अंदर आपको जो सीट्स हैं वो आपको इसमें कर सकते हैं तो भाई यह जो कार है यह इसकी जो प्राइस रेंज के साफ से काफी अच्छी कार और बात करूं तो मेरे को जिस इंजन में थोड़ी सी आपको देखने को मिलती है उसी के साथ में इसका जो मतलब एक फील है तो मतलब एक एसा लग रहा था कि थोड़ा सा गाड़ी में वह हलकी मैसूस हो रही थी और जो इसका मैं काफी मेनद करता हूँ आपके लिस्टर के वीडियो लेकर आने के लिए और जो कैमरा क्वालिटी अपने अप्डेट करें उसके लिए लाइक बनता ही है तो मैं मलता हूँ उसे नेक्स वीडियो में थैंक्यूस वाचिंग इस वीडियो गूडबाए